नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CAA के तहत जो नागरिकता अभी प्रदान की जा रही है वो स्टार्ट हो गई है, इस पे हम चर्चा करेंगे। बहुत टाइम से आप देख रहे हैं कि CAA एक चर्चा का विषय बना हुआ है, न्यूज़ में हमेशा रहता है। अब हुआ क्या है कि इस CAA के तहत कुछ राज्यों में नागरिकता प्रदान की जा रही है केंद्र सरकार के द्वारा। तो चलिए अपनी टॉपिक पे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि हमारे संस्थान द्वारा एक ऑफर दिया जा रहा है आप लोगों को, जिसका नाम दिया गया है समर सेल। इस समर सेल में आपको हमारे जो UPSC के कोर्सेज हैं और जो हमारे पीसीएस के कोर्सेज हैं, उसमें जो ऑनलाइन लाइव पेन ड्राइव और डीएलपी कोर्सेज पर, सभी कोर्सेज पर आपको कितनी छूट दी जा रही है, 50 से 75% की आपको छूट दी जा रही है। और ये छूट आपको हमारी जो टेस्ट सीरीज है उस पर भी दी जाएगी। ये ऑफर कब तक वैलिड है? 1 जून से 5 जून तक ये वैलिड है, यानी कि आप 1 जून से 5 जून के बीच में अगर हमारे यहाँ पे पंजीकृत होते हैं तो आपको ये ऑफर मिलेगा। चलिए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि CAA के तहत कहाँ-कहाँ पर नागरिकता दी जा रही है। तो केंद्र सरकार ने पश्चिम बंगाल, हरियाणा और उत्तराखंड में CAA के तहत नागरिकता देना शुरू कर दिया है। यहाँ पे हुआ क्या, जो हमारे राज्य थे उनके पास जो आवेदन आए थे वो केंद्र सरकार के पास गए, वहाँ पे जांच की गई और उसके बाद ये जो है हमारे राज्यों को दे दिए गए हैं और वहाँ पे नागरिकता प्रदान की जा रही है। जो यहाँ पे प्रवासी थे उन्हें नागरिकता प्रदान की जा रही है। चले आगे देखते हैं कि जो हमारा केंद्रीय गृह मंत्रालय है, इसने 2024 के जो लोकसभा चुनाव की घोषणा होनी थी उससे कुछ टाइम पहले ही, यानी कि 11 मार्च 2024 को CAA के नियमों को अधिसूचित किया गया था और इन्हीं नियमों के अनुसार जो है नागरिकता प्रदान की जा रही है। और हमारा जो गृह मंत्रालय है उसका कहना है कि नागरिकता राज्य स्तरीय जो अधिकार प्राप्त समितियां हैं उनके माध्यम से प्रदान की जाएगी, यानी कि जो आवेदन है वो केंद्र के पास आएंगे, केंद्र वो आवेदन वापस जो है प्रमाण पत्र के तौर पर वापस भेजेगा। किन्हें भेजेगा? जो हमारी राज्य स्तरीय अधिकार प्राप्त समितियां हैं उन्हें वापस करेगा और वो उन प्रमाण पत्रों को वहां के प्रवासियों को देंगे जिन्हें वो नागरिकता प्रदान की गई है। अब देखिए CAA के तहत नागरिकता प्रमाण पत्र देने की जो प्रक्रिया है अब पश्चिम बंगाल में शुरू हो गई है, जहां राज्य से आए हुए, जैसा मैंने आपको बताया कि जो राज्य से आवेदन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है राज्य से जो आवेदन आए, जिन आवेदकों ने आवेदन किए थे उनका पहला सेट पश्चिम बंगाल की अधिकार प्राप्त समिति को दे दिया गया है, जिसके द्वारा वो नागरिकता प्रदान की गई है वहां पर। इसी तरीके से हुआ क्या है, जो हमारा हरियाणा है और उत्तराखंड राज्य जो है वहां पर भी जो अधिकार प्राप्त समितियां हैं उन्होंने CAA के तहत अपने अपने राज्यों में जो आवेदक थे, आवेदकों के पहले सेट को नागरिकता प्रदान कर दी है। जो हमारे केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने चौदह आवेदकों को नागरिकता प्रमाण पत्र का पहला सेट सौंपा है। अभी हुआ क्या है कि अभी सिर्फ चौदह आवेदकों को दिया गया है। आगे होगा क्या कि 300 आवेदकों को ईमेल के द्वारा डिजिटल रूप से जो हस्ताक्षरित यानी कि डिजिटल रूप से साइन किए हुए प्रमाण पत्र उन्हें दिए जाएंगे। और ये प्रमाण पत्र कब दिए जाते हैं? पहले दिल्ली निर्देशक की अध्यक्षता वाली जो अधिकार प्राप्त समितियां हैं वो उनकी उचित जांच करती हैं, उस जांच के बाद ही ये फैसला लिया जाता है। चलिए आगे देखते हैं कि हमारा जो ये अधिनियम है इसके बारे में थोड़ा सा संक्षिप्त में बात कर लेते हैं। इसके बारे में हमारे चैनल पे पहले से बहुत वीडियो बनी हुई है, इसको आप वहाँ पे आराम से देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको संक्षिप्त में बता देती हूँ कि ये जो विधेयक था, यानी कि जो अभी हमने नाम क्या दिया है अधिनियम, जो नागरिकता संशोधन अधिनियम था, ये जब विधेयक था तो इसको 9 दिसंबर 2019 में लोकसभा में इसे पारित किया गया था। उसके दो दिन बाद ही ये राज्यसभा में पारित हो गया और 12 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति ने इस पे अपनी मंजूरी दे दी। यानी कि हुआ क्या, ये जो विधेयक था अब ये क्या बन गया, ये विधेयक क्या बन गया है अब अधिनियम। आप सभी जानते हैं जब लोकसभा राज्यसभा में कोई विधेयक पास हो जाता है उसके बाद जब राष्ट्रपति उस पर अपनी मंजूरी दे देता है तभी कोई विधेयक क्या बनता है, एक अधिनियम बनता है। अब इस विधेयक में कुछ नियम दिए गए। ये जो अधिनियम था इसमें 31 दिसंबर 2014 31 दिसंबर 2014 से पहले 14 से पहले जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से भारत आए गैर मुस्लिम प्रवासी थे, यानी कि जो हिंदू थे, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी और ईसाई थे, जो वहाँ पर अपने धर्म के कारण उत्पीड़न का शिकार हो रहे थे, उन्हें भारतीय नागरिकता देने की मांग की गई। देखिए यहाँ पे बताया भी गया कि आपको हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई जिन्हें भारत में रहने की मंजूरी देने के लिए ये अधिनियम बना था। अब देखिए इसमें किया क्या गया कि जो हमारी नागरिकता प्राप्त करने की जो एक समय अवधि थी, पहले था कि 11 साल तक आप कम से कम भारत में रह रहे हो तब आपको नागरिकता दी जाएगी, लेकिन इसमें उसे क्या किया गया, इसमें उस अवधि को 11 वर्ष से घटाकर कितना कर दिया गया, 5 वर्ष कर दिया गया। कितना, 11 वर्ष से घटाकर 5 वर्ष कर दिया गया। ये जो विधेयक था ये 2019 में अधिनियम बन गया संसद द्वारा, लेकिन ये CAA लागू नहीं हुआ क्योंकि इसके नियम अधिसूचित नहीं किए गए थे, इसलिए ये लागू नहीं हुआ था। चलिए अब देख लेते हैं नागरिकता के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे बात किस पे हो रही है, CAA में नागरिकता के बारे में बात हो रही है, तो नागरिकता पे थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। नागरिकता जो हमारे देश में यानी कि भारत में नागरिकता कितने तरीके से प्रदान की जाती है, तो 5 तरीके से हमारी नागरिकता प्रदान की जाती है। पहला है हमारा जन्म के आधार पर, अगर हमारा जन्म भारत में हुआ है तो हम यहाँ के नागरिक हैं। दूसरा है वंश के आधार पर, यानी कि हमारे माता पिता, दादा दादी वो यहाँ पर अगर रहते हैं तो हम यहाँ के नागरिक माने जाएंगे या हम यहाँ की नागरिकता ले सकते हैं। पंजीकरण के माध्यम से हमें नागरिकता मिल सकती है।
दूसरा है प्राकृतिकरण के माध्यम से नागरिकता मिल सकती है। और पांचवा हमें किस तरीके से नागरिकता मिल सकती है? क्षेत्र समाविष्टि। क्षेत्र समाविष्टि जैसे कि हमारा जो पौंडीचेरी था वो 1962 में भारत में आया था, यानी कि भारत में इसका विलय हुआ था। तो क्या वहाँ पे जो लोग रह रहे थे, वहाँ के जो नागरिक थे, उन्हें स्वतः ही भारत की नागरिकता मिल गई थी। ये होता है जब हम किसी क्षेत्र को अपने अंदर अधिकृत करते हैं तो वहाँ पे रहने वाले जो भी लोग होते हैं, जो भी वहाँ पे निवासी होते हैं, उन्हें भारत की नागरिकता स्वतः ही मिल जाती है। अब देखिए, यहाँ पे जो नागरिकता प्रदान करने का जो अधिकार है वो पूरी तरह से केंद्र के पास है। राज्य को इस पर कोई भी अधिकार नहीं है, राज्य कभी भी किसी को नागरिकता प्रदान नहीं कर सकता। साथ ही साथ जो हमारा नागरिकता संविधान के अंतर्गत संघ सूची में आता है और इसीलिए संसद के विशेष अधिकार क्षेत्र में ये आ जाता है। अब यहाँ पर देखिए, हमारे संविधान में नागरिक शब्द नागरिक शब्द को कहीं पे भी परिभाषित नहीं किया गया है, यानी कि नागरिक शब्द की कहीं पे भी परिभाषा नहीं दी गई है, लेकिन नागरिकता के संबंध में हमारे संविधान में प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद पाँच से लेकर, यानी कि आर्टिकल पाँच से लेकर ग्यारह तक हमारे नागरिकता से संबंधित आर्टिकल हैं। इन आर्टिकल्स को जान लेते हैं। आर्टिकल पाँच ये कहता है कि जब हमारा संविधान लागू हुआ तब से जो हमारे नागरिक थे, निवास करने वाले जो थे भारत में और जन्म लेने वाले सभी लोगों को यहाँ पर नागरिकता प्रदान की जाएगी। यानी कि जो मूल रूप से भारत के निवासी थे, जब यहाँ पर हमारा संविधान लागू हुआ तो उन्हें नागरिकता प्रदान की जाएगी। उससे पहले यहाँ पर अगर पैदा हुए तो उन्हें नागरिकता प्रदान की जाएगी। साथ ही साथ अगर आपके माता-पिता में से कोई एक भारत में पैदा हुआ है तो उसे नागरिकता प्रदान की जा सकती है। और अगर भारत में कोई इंसान पाँच वर्ष से अधिक समय से निवास कर रहा है, यानी कि उसकी फैमिली और वो वहाँ पर पाँच वर्ष से अधिक समय से निवास कर रहे हैं, तो उसे नागरिकता प्रदान की जाएगी। ये तीन कंडीशन थी, तीन में से अगर कोई भी एक कंडीशन आप फॉलो करते हो तो आपको नागरिकता भारत की मिल जाती। कब? जब हमारा भारत में संविधान लागू हुआ था। अब देखिए आर्टिकल छः, अनुच्छेद छः में क्या कहता है, इसमें जो पाकिस्तान से जो भारतीय भारत आए व्यक्ति थे उनके लिए नागरिकता के अधिकार का प्रावधान किया गया था। उन्हें नागरिकता किस तरीके से प्रदान की जाएगी? आप सभी जानते हैं कि जब हमारे हमारा भारत आज़ाद हुआ तो क्या हुआ था, उससे पूर्व विभाजन हुआ था, भारत और पाकिस्तान में बट गया था और उस तब प्रवास भी हुआ था बहुत ज़्यादा। तो उस टाइम पे ये कहा गया कि जो 19 जुलाई 1949 से पहले भारत में प्रवास करेगा, कर रहा है या करेगा, तो वो उसे स्वतः ही भारत की नागरिकता मिल जाएगी। उसके माता-पिता या दादा-दादी में से कोई भी अगर भारत में है तो उसे नागरिकता मिल जाएगी, यानी कि कोई भी एक अगर भारत में पैदा हुआ है तो उसे स्वतः यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी। ये हमारा आर्टिकल छः कहता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आर्टिकल सात क्या कहता है। आर्टिकल सात पाकिस्तान में कुछ प्रवासियों को नागरिकता के अधिकार प्रदान किए गए हैं। एक मार्च एक मार्च 1947 एक मार्च 1947 के बाद जो पाकिस्तान के बाद पुनर्वास परमिट लेकर वापस यहाँ पर आए नागरिकता के लिए, आर्टिकल सात में जो पाकिस्तान से पुनर्वास परमिट लेके एक मार्च 1947 एक मार्च 1947 को वापस आए या उसके बाद ये वापस आए या उसके बाद ये पलायन करके वापस आए, तो उन्हें यहाँ पर क्या कहा जाता था, उन्हें शरणार्थी कहा जाता था। तो उनके प्रति सहानुभूति रखने के लिए यहाँ पर ये कहा गया कि इन लोगों को नागरिकता प्रदान की जाएगी। आठवां अनुच्छेद क्या कहता है, भारत से रहने वाले लोगों को ये नागरिकता प्रदान करने का एक अधिकार प्राप्त प्रदान करता है कि अगर आप भारत से बाहर रह रहे हैं लेकिन भारतीय मूल के व्यक्ति हैं तो आपके माता-पिता या दादा दादी में से कोई भारत में अगर पैदा हुआ है तो आप क्या कर सकते हैं, नागरिकता के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। नागरिकता के लिए यहाँ पे पंजीकरण कर सकते हैं और आपको यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी। पंजीकरण करेंगे तो नागरिकता यहाँ पे आपको दे दी जाएगी। अनुच्छेद नौ क्या कहता है, अभी तक हमने बात करी नागरिकता प्रदान करने के बारे में। अब ये है कि आप नागरिकता को त्याग कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति भारत से बाहर जाकर किसी और विदेशी राज्य की नागरिकता ले लेता है तो वो भारतीय नहीं कहलाएगा, यानी भारत की उसकी जो नागरिकता है वह स्वतः ही खत्म हो जाएगी। और या फिर वो अपनी स्वेच्छा से, अपनी मर्जी से भारत की नागरिकता त्याग दे तो उसकी नागरिकता खत्म हो जाएगी। ऐसा करने पर अगर उस व्यक्ति के कोई नाबालिग बच्चे हैं तो वो भी भारतीय नहीं कहलाएंगे, यानी कि वो भी भारत के नागरिक नहीं कहलाएंगे। लेकिन वो बच्चे अगर 18 साल के हो जाते हैं और 18 साल का होने के बाद भारत में अगर नागरिकता के लिए पंजीकरण करते हैं तो उन्हें भारत की नागरिकता प्रदान की जा सकती है। आगे हमारा जो अनुच्छेद 10 है, अनुच्छेद 10 क्या कहता है कि वो व्यक्ति, वो प्रत्येक व्यक्ति जो इस भाग के पूर्वगामी उपबंधों के आधार पर भारत का नागरिक है तो संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के उपबंधों के अधीन वह भारत का नागरिक ही बना रहेगा। यानी कि अगर संसद कोई भी कानून बनाती है तो वो भारत का नागरिक बना रहेगा। ग्यारहवां अनुच्छेद क्या कहता है कि यहाँ पर क्या बता रहा है आपको कि संसद के पास जो हमारी नागरिकता है उसको अर्जन करने का और उसे समाप्त करने के सारे उससे संबंधित जो भी प्रावधान है वो संसद के पास है, यानी कि संसद को ही इसका अधिकार है, वो कोई भी प्रावधान बना सकती है, उसे ये अधिकार है। चलिए आगे देख लेते हैं। ये हमने पूरा क्या पढ़ा, नागरिकता के बारे में हमने पढ़ा। नागरिकता के बारे में हमने सारी चीजें यहाँ पे देख ली हैं। आगे देखते हैं हम कि हमारा जो अधिनियम है और जो संशोधन हुए हैं, यानी कि जो नागरिकता अधिनियम था और जो संशोधन हुए हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले जो हमारा नागरिकता अधिनियम था 1955 में, 55 में बना था। इसके तहत किया क्या गया था, ना, भारतीय नागरिकों को अधिग्रहण, यानी कि जब हमारा संविधान बना था उस टाइम पे जो लोग यहाँ पे थे उससे पहले थे उन्हें नागरिकता अधिग्रहण और निर्धारण का प्रावधान किया गया था। इसके बाद इसमें चार संशोधन हुए, एक 1980।
सिक्स में हुआ, 2003 में, 2005 में और 2015 में। अब इन संशोधनों में क्या किया गया कि जो 1986 के संशोधन में संवैधानिक प्रावधान और जो मूल नागरिकता अधिनियम है उसके विपरीत भारत में जन्मे प्रत्येक व्यक्ति को जो जस सोली सिद्धांत पर नागरिकता प्रदान करी गई। अब ये जस सोली सिद्धांत क्या था? जन्म के आधार पर। जस सोली का मतलब है जन्म के आधार के सिद्धांत पर नागरिकता प्रदान की गई। धारा तीन में 1986 का संशोधन प्रदान की गई। इसके बाद हमारा आता है 2003, यानी कि 2003 में जो संशोधन हुआ इसके बारे में बता बात कर लेते हैं। 2003 का जो संशोधन हुआ इसमें बांग्लादेश से घुसपैठ को ध्यान में रखते हुए संशोधन में जो शर्तें रखी गई वो उनके द्वारा किया क्या गया, उन शर्तों को और अधिक कठिन बना दिया गया। अब कानून के अनुसार 4 दिसंबर 2004 के बाद, यानी कि कब, 4 दिसंबर, पहले क्या था, पहले हमारा था 31 दिसंबर 1949, अब क्या हो गया, 4 दिसंबर 2004 के बाद जो भी व्यक्ति यहाँ पर जन्मा है उस बच्चे को यहाँ पर स्वतः ही नागरिकता प्रदान हो जाएगी, यानी कि उसे अपने आप यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी। और अब क्या हुआ कि माता पिता दोनों भारतीय नागरिक होने चाहिए। पहले क्या था कि माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होना चाहिए, लेकिन अब इन नियमों को और कठोर करके क्या कर दिया गया कि माता पिता दोनों ही भारतीय नागरिक होने चाहिए, या अगर इन दोनों में से एक अगर भारतीय है तो दूसरा अवैध प्रवासी नहीं होना चाहिए, यानी कि अगर एक भारतीय है तो दूसरा अवैध प्रवासी नहीं होना चाहिए। पहला इस तरीके का कोई प्रावधान नहीं था, अगर दूसरा अवैध प्रवासी है तो भी उसके बच्चों को नागरिकता प्रदान की जा सकती थी, बस एक कोई भी माता या पिता क्या होना चाहिए था, भारत का नागरिक होना चाहिए था, भारत में जन्म हुआ हो। चलिए आगे देखते हैं कि 2005, अब तीसरा संशोधन कब हुआ, 2005 में हुआ। इसमें क्या किया गया कि सभी देशों में जो भारतीय मूल के व्यक्तियों को विदेशी भारतीय नागरिकता प्रदान करने के लिए कुछ प्रावधान किए गए थे, लेकिन इनमें पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़ दिया गया था। बाकी अदर जो देश थे उनके लिए यहाँ पर प्रावधान किए गए थे कि जो हमारे देश के लोग विदेशों में जाकर रहते हैं, विदेशी भारतीय होते हैं, उन्हें विदेशी भारतीय नागरिकता प्रदान करने के लिए प्रावधान किया गया था। अब देख लेते हैं यहाँ पे जो 2015 में यानी कि जो चौथा और आखिरी संशोधन हुआ, इसमें क्या कहा गया, इसमें मुख्य अधिनियम में जो विदेशी भारतीय नागरिकता संबंधी प्रावधान थे उन्हें संशोधित किया गया, यानी कि जो हमारा 2005 में प्रावधान किए गए उनमें कुछ संशोधन किया गया। और उसमें क्या किया गया कि केंद्र सरकार ने जो प्रवासी थे उन्हें पासपोर्ट अधिनियम 1920 और विदेशी अधिनियम 1946 के प्रतिकूल दंडात्मक जो परिणाम थे उनसे छूट दे दी। और इसके बाद 2016 से केंद्र सरकार ने उन्हें भारत में रहने के लिए लॉन्ग टर्म वीजा के लिए योग्य बना दिया, यानी कि उन्हें लॉन्ग टर्म वीजा दिया जाने लगा, वो यहाँ पर रह सकते थे। चलिए अब इस वीडियो से संबंधित हम एक प्रश्न देख लेते हैं।
प्रश्न क्या कहता है कि केंद्र सरकार ने किस राज्य में नागरिकता संशोधन अधिनियम के तहत नागरिकता देना शुरू किया है, नागरिकता देनी शुरू की है? तो कौन-कौन से राज्यों में शुरू करी है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। यहाँ पे पहला राज्य आपको बोल रहा है पश्चिम बंगाल, दूसरा बोल रहा है हरियाणा, तीसरा बोल रहा है उत्तराखंड और चौथा बोल रहा है उपरोक्त सभी। तो इनमें से कौन सा आंसर जो है सही है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।